समूह जो है उसमें कितनी संख्याएं हैं? सात संख्याएं, और इन सभी संख्याओं का औसत कितना है? इकतालीस है। एक समूह बी है जिसमें कितनी संख्याएं हैं? पांच संख्याएं हैं, और इन पांच संख्याओं का औसत कितना है? चवालीस है, है ना। तो औसत चवालीस है, तो ये सारी संख्याओं को, इन पांचों संख्याओं को मैं चवालीस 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 से रिप्लेस कर सकता हूँ, है ना, क्योंकि औसत को हम सभी संख्याओं से रिप्लेस कर सकते हैं। और ये जो सात संख्या हैं, इन सातों संख्याओं का औसत कितना है? इकतालीस है, मतलब इन सातों संख्याओं को मैं इकतालीस से रिप्लेस कर सकता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इन दोनों ग्रुप का average मन मन से मान लेता हूँ कि मन से दोनों ग्रुप का average कितना है, इकतालीस है। तो ये तो सातों संख्याएं इकतालीस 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 हैं ही है, तो कमी अधिकता की कोई बात नहीं है। लेकिन ये जो पांच संख्याएं हैं ये कितनी है? चवालीस हैं। तो ये पांच संख्याएं, हर संख्या को मैं चवालीस से रिप्लेस कर सकता हूँ, मतलब हर एक संख्या मेरे माने गए average से कितना है? तीन ज़्यादा है। और ऐसी संख्याएं हैं कितनी? पाँच हैं। तो टोटल कितनी ज़्यादा हो गई मेरे पास, अधिकता कितनी आ गई? पंद्रह की। क्यों? पांच संख्याएं, तीन तीन अधिक, तो पंद्रह की अधिकता आ गई। अब मैं क्या करूंगा कि ये पंद्रह की अधिकता मेरे से बोला है कि दोनों समूह का कुल औसत कितना, तो दोनों समूह में कितनी संख्याएं हो जाएंगी? बारह। तो ये जो पंद्रह की अधिकता आई है ये मेरे को सभी बारह संख्याओं में क्या करना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। तो मैं बारह को पंद्रह से भाग दे दूंगा, बारह एकम बारह, बचेगा तीन, बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ, है ना। तो कितना हो जाएगा ये वन पॉइंट टू फाइव की क्या आ जाएगी, अधिकता आ जाएगी। तो मैंने मन से average कितना माना था, इकतालीस, तो नया average मेरा कितना हो जाएगा, एक, एक दशमलव दो पाँच ज़्यादा, मतलब बयालीस दशमलव दो पाँच। हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपना एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है औसत या average. बेसिकली ये टॉपिक क्यों पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि एक तो हमारे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आते हैं इसके एग्ज़ाम में, और दूसरा ये है कि इसका डीआई में भी average के क्वेश्चन को बनाता है, और तीसरा ये है कि आपके कॉन्सेप्ट को, लॉजिक को थोड़ा क्लियर करेगा। या अभी हम देखेंगे इसको, ये कैसे आपकी थॉट प्रोसेस को चेंज करेगा, आपके सोचने को तरीके को चेंज करेगा। किसी संख्याओं के समूह का औसत उस संख्याओं के समूह के औसत की सेंट्रल टेंडेंसी को शो करता है, या हम दूसरे शब्दों में कहें ये एक ऐसी वैल्यू है जो उस संख्याओं के समूह की केंद्र बिंदु को दिखाता है। जैसे मान लो, जैसे हम देखें कि एक संख्याओं का समूह है चार पाँच छः सात आठ, जैसे मान लो ये संख्याओं का समूह है, तो इसमें इनका average जो है वो छः होगा। इनका average क्या होगा, छः होगा। जैसे हम बेसिक से निकालते हैं उस वो देख लेते हैं, जैसे चार और छः दस हो गया, पाँच और सात बारह हो गया, बारह और आठ बीस हो गया, बीस और दस तीस हो गया, और तीस में हम यदि पाँच का भाग दे दें, संख्याओं का योग बटे संख्याओं की संख्या, तो average कितना आ जाता है, छः आ जाता है। तो इसका average कितना है, छः है। अभी मैंने क्या कहा था कि संख्याओं के समूह, किसी संख्याओं के समूह का एक औसत एक ऐसी वैल्यू होती है जो उसकी सेंट्रल टेंडेंसी को शो करती है। तो अगर हम इन संख्याओं के समूह को देखें तो इसका सेंट्रल क्या है, छः है, या हम ये कहें दूसरे शब्दों में मैंने क्या बोला कि वो उसकी क्या क्या केंद्रीय प्रवृत्ति को दर्शाता है ना। तो इसकी केंद्रीय प्रवृत्ति क्या हो जाएगी, अगर हम देखें तो चार छः से कितना है माइनस टू, पाँच छः से कितना है माइनस वन, और सात छः से कितना है प्लस वन, और आठ कितना है प्लस टू। तो ये इसकी सेंट्रल टेंडेंसी को दिखा रहा है, छः इस समूह की सेंट्रल टेंडेंसी को दिखा रहा है, या हम ये कहें कि ये छः जो है इस समूह का केंद्र बिंदु है। तो औसत एक ऐसी संख्या होती है जो दिए गए समूह का क्या होती है, केंद्र बिंदु होती है, या उसके सेंट्रल टेंडेंसी को शो करती है, ठीक है। कि और average की एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये भी होती है कि जैसे हम जैसे ये समूह है चार पाँच छः सात और आठ, ठीक है, यदि मैं इन समूह की प्रत्येक संख्या को उसके औसत से रिप्लेस कर दूं, जैसे चार को मैं छः लिख दूं, पाँच को भी छः लिख दूं, छः को भी छः लिख दूं, सात को भी छः लिख दूं और आठ को भी छः लिख दूं, ठीक है, तो ये जो इन संख्याओं का जो योग है वो परिवर्तित नहीं होने वाला। जैसे इन सभी का औसत योग कितना था तीस, इन सभी का योग भी कितना होगा तीस ही होगा, है ना। छः चार दस, सात पाँच बारह, बारह आठ बीस, बीस और दस कितना हो गया तीस। तो योग कितना आया तीस, और इन सभी पांच संख्याओं को जोड़ेंगे हम छः पंजे तीस। तो एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या होती है हमारी average की, कि यदि हम average के द्वारा बाकी सभी संख्याओं को प्रतिस्थापित कर दें, है ना, तो उनकी संख्याओं के समूह के योग में कोई परिवर्तन नहीं आता है। जैसे इसमें हो क्या रहा है, जैसे मान लो मैंने यहाँ पे इसको छः लिख दिया, तो मैंने इस समूह में अगर मैं देखूं तो मैंने क्या किया, यहाँ पे दो बढ़ा के लिख लिया। अगर मैं इस पाँच की जगह छः लिखा हूँ मतलब मैंने एक बढ़ाकर लिख लिया, छः के जगह पर छः ही लिखा हूँ तो मैंने कोई परिवर्तन नहीं किया है, और सात की जगह पर छः लिखा हूँ मतलब मैंने एक कम ले लिया है, और आठ की जगह पर छः लिखा हूँ मतलब मैंने कितना ले लिया है, माइनस टू ले लिया है। देखिए चार को हमने छः से रिप्लेस किया था तो यहाँ पर दो ज़्यादा लिया और यहाँ पर आठ की जगह पर छः लिया तो दो कम लिया, तो ये दोनों की जो कमी और अधिकता है क्या क्या हो गई, आपस में एडजस्ट हो गई। ऐसे यहाँ पे माइनस वन और प्लस वन की एडजस्ट हो गई, और ये तो कोई चेंज था ही नहीं। तो जितने की समूह में कमी और अधिकता होती है वो संख्याओं को average से रिप्लेस करने में एडजस्ट हो जाती है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट अभी हमारा जब व्यक्तियों को हम जोड़ेंगे, व्यक्तियों को हटाएंगे, बल्लेबाज के औसत को जोड़ेंगे, बल्लेबाज के औसत को घटाएंगे, वहाँ पर ये जो लॉजिक है वो बहुत हमारे काम आने वाला है। इसलिए आपको ये समझना ज़रूरी है, ये आपका एक विजुअलाइजेशन होना चाहिए कि संख्या प्रत्येक समूह की प्रत्येक संख्या को यदि हम average से रिप्लेस कर दें तो वह उनके योग पर कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें क्वेश्चन दिया है, ठीक है, हमें क्वेश्चन दिया है, क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन है बारह तेरह सत्रह, अठारह। हमें क्वेश्चन दिया है बारह, तेरह, सत्रह, अठारह, हमें इनका औसत निकालना है, ठीक है। तो जैसे हम ट्रेडिशनल तरीके से करें तो ये बारह और अठारह कितना हो जाएगा तीस, सत्रह और तेरह कितना हो जाएगा तीस। तो इन सबको जोड़ने पे कितना आ रहा है साठ, और संख्याएं कितनी है चार, मैंने भाग दे दिया तो कितना आ गया पंद्रह। तो इन संख्याओं का औसत कितना आ गया मेरा पंद्रह, ठीक है। जो अभी हमने कॉन्सेप्ट सीखा सेंट्रल टेंडेंसी वाला, कि यदि इन सभी संख्याओं को मैं पंद्रह से रिप्लेस कर दूं, जैसे बारह को भी मैं पंद्रह लिख दूं, तेरह को भी मैं पंद्रह लिख दूं, सत्रह को भी मैं पंद्रह लिख दूं और अठारह को भी मैं पंद्रह लिख दूं, तो क्या योग में कोई परिवर्तन आएगा, कोई चेंज आएगा? नहीं आएगा, ठीक है। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि इनका योग भी कितना है साठ, और इन चारों पंद्रह को भी चार बार ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा साठ, तो इसमें कोई फर्क नहीं आ रहा है, ठीक है। अब देखिए इस लॉजिक को मैं कैसे यूज़ कर सकता हूँ। मैं जैसे हमें पता चल गया कि इस संख्या का औसत कितना आया है पंद्रह आया, तो मुझे क्या इमेजिन करना है कि ये प्रत्येक संख्या है जो समूह की जो प्रत्येक संख्या है वो पंद्रह ही है। ये बारह भी पंद्रह है, ये तेरह भी पंद्रह है, ये सत्रह भी पंद्रह और ये अठारह भी पंद्रह है, ठीक है। अब मान लो कोई एक संख्या मैंने इस ग्रुप में एक नई संख्या ले ली जिसके आने से संख्या का औसत जो है वो एक बढ़ गया, संख्या का औसत कितना बढ़ गया, एक बढ़ गया। तो अब मैं क्या करूंगा, इन सब में एक एक जोड़ूंगा, है ना। तो इसमें जोड़ने से अच्छा है मैं इन सब में एक एक जोड़ लूं, क्योंकि मैं इसकी जगह पर रिप्लेस कर सकता हूं। जस्ट अभी हमने देखा कि हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं, तो जब रिप्लेस कर सकते हैं तो इसकी जगह बारह की जगह पे पंद्रह लिखते हैं, तो मैं बारह में एक जोड़ने के बजाय पंद्रह में ही एक जोड़ूं। तो अब सभी संख्याएं मेरी कितनी हो जाएंगी, सोलह सोलह सोलह, ठीक है। तो ये जो आने वाली संख्या है, इस आने वाली संख्या से बाकी सारी संख्याएं कितनी हो गई हैं, सोलह सोलह हो गई हैं। तो जो आने वाली संख्या है उसको average कितना रखना है, हमें सोलह ही रखना है, क्योंकि average कितना एक बढ़ गया है, तो वो आने वाली संख्या सोलह तो होगी होगी, प्लस में इन चारों संख्याओं को एक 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 बढ़ाया है, मतलब कितनी चार ज़्यादा होगी, तो आने वाली संख्या कितनी होगी बीस। तो अभी ये कॉन्सेप्ट हमारा बिल्ड हो रहा है कि यदि average हमारा एक हमने बढ़ाया तो हम क्या करेंगे कि जितनी संख्याएं हैं सभी में एक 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 बढ़ा लेंगे, तो average में कितनी संख्याओं में कितना बढ़ जाएगा, जैसे चार संख्याएं थी तो चार बढ़ गया और average बढ़ के कितना हो गया था सोलह, तो जो आने वाली संख्या है वो सोलह तो होगी ही होगी, प्लस उसमें चार और ऐड हो जाएगा, ठीक है। जैसे इस कॉन्सेप्ट को हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जैसे मान लो क्लास में हमें बोला गया है कि सभी बच्चे भाई सोलह सोलह रुपये इकट्ठे करो, और क्लास में कितने पाँच बच्चे हैं। अब चार बच्चों पर यह पता चला कि चार बच्चों का average जो है वो पंद्रह आया है, चार बच्चों ने आ, किसी ने बारह दिया, किसी ने तेरह दिया, किसी ने सत्रह दिया, किसी ने अठारह दिया, ऐसे मिला के ये पता चला कि सभी के अभी average पंद्रह हो गया है, लेकिन हमें कितना करना है, सोलह करना है, ठीक है। तो जो आने वाला नेक्स्ट बच्चा जो होगा, पांचवा बच्चा जो होगा, उससे हमसे पूछा कि वो कितने रुपए देगा, क्योंकि हमें average कितना बनाना है, सोलह बनाना है। तो उसे क्या करना होगा, अपने हिस्से के सोलह तो देगा ही देगा वो, क्यों, क्योंकि क्लास में सबसे सोलह सोलह रुपये मांगे गए हैं।
और उसे बाकी के बच्चों के जो एक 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 रुपए कम पड़ रहे हैं, क्यों? क्योंकि बाकी के बच्चों का average कितना आया है? पंद्रह। तो वो बाकी के बचे चार बच्चों का एक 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 रुपए के हिसाब से चार रुपए और देगा। तो मतलब उसे कितने रुपए देने होंगे? सोलह खुद के प्लस चार हमारे जो पुराने बच्चे हैं उनके, तो कितना हो जाएगा? सोलह और चार बीस। तो जो पांचवा बच्चा है उसे कितने रुपए देने होंगे? बीस रुपए देने होंगे। तो ये जो हमारा सेंट्रल टेंडेंसी को शो करने वाला संख्या average को प्रत्येक संख्या से रिप्लेस करके ए, सम में कोई इफेक्ट ना पड़ने वाला जो लॉजिक है उसको इस्तेमाल करके हम डायरेक्ट जो है average को ओरली कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा average का बेसिक कॉन्सेप्ट। तो तो अभी हम क्या करते हैं, वन बाई वन क्वेश्चंस को करना शुरू करते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है कि निम्नलिखित संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। संख्याएं हैं हमारी बारह, आठ, तेरह, सात, ग्यारह और नौ। मैंने अभी तक आपको average कैलकुलेट करना नहीं बताया कि average हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो अभी हम average कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं कि मैं लिख लेता हूं मुझे किस किन किन संख्याओं का average निकालना है। बारह, आठ, तेरह, सात, ग्यारह और नौ, है ना। तो जो जो भी एक average होगा, इन संख्याओं का जो average होगा वो इन संख्याओं के द्वारा रिप्लेस किया जा सकता है। ठीक है, है ना। तो मैं मान लेता हूं कि वो average दस है, मन से मान लिया मैंने average क्या है, दस है। तो यहाँ पर क्या हो गया, दो ज़्यादा ले लिया मैंने, यहाँ पर मैंने दो कम ले लिया, यहाँ पर मैंने तीन ज़्यादा ले लिया, यहाँ पर मैंने तीन कम लिया हूँ, यहाँ पर मैंने एक ज़्यादा ले लिया और यहाँ पर मैंने एक कम लिया हूँ। मैंने सबको क्या लिखा हूँ, दस, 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 दस और दस, क्योंकि मुझे पता है कि जो भी average होगा वो इन संख्याओं को रिप्लेस करने की एबिलिटी उसमें होगी। तो बारह को अगर average दस है तो मैं बारह को दस लिख सकता हूँ, आठ को भी दस लिख सकता हूँ, तेरह को भी दस लिख सकता हूँ, सात को भी दस लिख सकता हूँ, ग्यारह को भी दस लिख सकता हूँ और नौ को भी दस लिख सकता हूँ। ठीक है, अब देखिए ये तो मैंने मन से माना, average तो है नहीं, तो अब मैं क्या करूंगा, इसमें देखूंगा कि जो कमी अधिकता है वो एडजस्ट हो भी रही है या नहीं हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पर दो की अधिकता है और ये दो की कमी है तो एडजस्ट हो गया। यहाँ पर तीन की कमी है और तीन की अधिकता है, एडजस्ट हो गया। यहाँ पर एक की अधिकता और एक की कमी है, एडजस्ट हो गया। तो हमारा जो नेट वैल्यू आ रही है कमी और अधिकता वाली वो कितनी आ रही है, जीरो। मतलब जो इनका कमी अधिकता है वो आपस में एडजस्ट हो गई है। मतलब average मेरा कितना है, average कितना है दस, मतलब इनमें सभी संख्याओं को दस से रिप्लेस कर सकता हूँ। तो हमारी संख्याओं का औसत कितना हो जाएगा, हमारी संख्याओं का औसत हो जाएगा दस। ठीक है, तो इस तरीके से हम औसत ज्ञात कर सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं। जैसे अगले क्वेश्चन में क्या है, दो सौ बारह, दो सौ आठ, दो सौ तेरह, दो सौ सात, दो सौ ग्यारह और दो सौ नौ। ठीक है, इन संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। पहले मैं संख्याएं लिख लेता हूं। संख्याएं हमारी दो सौ बारह, दो सौ आठ, दो सौ तेरह, दो सौ सात, दो सौ ग्यारह और दो सौ नौ, ठीक है। तो मैं मन से मान लेता हूं कि हमारा average जो है वो दो सौ है, ठीक है। मन से मान लिया मैंने average कितना है दो सौ। तो यहाँ पे क्या है, बारह की अधिकता है, यहाँ पे कितना है आठ की अधिकता है, यहाँ पे कितनी है तेरह की अधिकता है, यहाँ पे कितनी है सात की अधिकता है, यहाँ पे कितनी है ग्यारह की अधिकता है और यहाँ पर कितनी है नौ की अधिकता है, ठीक है। क्योंकि दो सौ बारह दो सौ से कितना है बारह ज़्यादा है। अब मैं क्या करूंगा, सब में अधिकता अधिकता है तो एडजस्ट होने के चांसेस है ही नहीं। तो मैं क्या करूंगा कि मैं टोटल अधिकता देखूंगा कि है कितनी, बारह और आठ बीस, तेरह और सात बीस और ग्यारह और नौ बीस। तो टोटल कितनी अधिकता हो गई, बीस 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 साठ, साठ की अधिकता हो गई है ना। तो टोटल अधिकता कितनी हो गई मेरी साठ। अब लेकिन मुझे देखना है कि ये कितनी संख्याओं में है, तो संख्याएं हमारी कितनी है एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो साठ की अधिकता कितनी संख्याओं में, छः में। तो एक संख्या में कितनी की अधिकता आएगी, दस की। मतलब ऑन एन average हर संख्या average से दस ज़्यादा है और मैंने average कितना माना हूँ, दो सौ माना हूँ। तो संख्या कितनी हो जाएगी, मेरा average कितना हो जाएगा दो सौ दस। तो करेक्ट आंसर मेरा कितना हो जाएगा दो सौ दस। करेक्ट आंसर मेरा हो जाने होने वाला है इसमें दो सौ दस, ठीक है। तो इस तरीके से हम average को ज्ञात कर सकते हैं। अब मान लो मैं इसी इसी क्वेश्चन में मैं पहले से ही दो सौ दस मान लेता हूँ, क्योंकि मेरे को दिख रहा है कि कुछ संख्याएं दो सौ दस से बड़ी हैं, कुछ संख्याएं दो सौ दस से छोटी हैं, तो मैं संख्या मान लेता हूँ दो सौ दस, ठीक है। अब यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये दो ज़्यादा है, ये दो कम है, ये तीन ज़्यादा है, ये तीन कम है, ये एक ज़्यादा है और ये एक कम है। तो सीधे देखेगा ये दो की अधिकता, दो की कमी एडजस्ट, तीन की अधिकता, तीन की कमी एडजस्ट, एक की अधिकता, एक की कमी एडजस्ट। तो सब कुछ एडजस्ट हो गया, मतलब average कितना है मेरा दो सौ दस है, ठीक है। जैसे देखिए <clears throat> ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है संख्याएं तीन हज़ार दो सौ बारह, तीन हज़ार दो सौ आठ, तीन हज़ार दो सौ तेरह, तीन हज़ार दो सौ सात, तीन हज़ार दो सौ ग्यारह और तीन हज़ार दो सौ नौ, ठीक है। ये संख्याएं हमें दी हुई हैं, हमें बोला है इन संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो देखो ये सारी बत्तीस सौ के आसपास है, तो मैंने average मान लिया कितना कि इसका average होगा बत्तीस सौ, ठीक है। तो ये कितनी है बत्तीस सौ बारह, मतलब बारह ज़्यादा, ये है बत्तीस सौ आठ मतलब आठ ज़्यादा, ये है तेरह ज़्यादा, ये है सात ज़्यादा, ये है ग्यारह ज़्यादा और ये है नौ ज़्यादा। तो टोटल मैं देखूं कि सारी अधिकता अधिकता है, तो कि टोटल कितनी अधिकता आ रही है, बारह आठ बीस, तेरह सात बीस, ग्यारह और नौ बीस, बीस बीस बीस, मतलब कितनी टोटल साठ की अधिकता आ गई मेरी। और संख्याएं कितनी है मेरी छः, तो एक संख्या में कितने की अधिकता आ रही है, दस की अधिकता आ रही है। और मैं इस संख्याओं को average से रिप्लेस कर सकता हूं, तो मैं इस संख्या को किससे रिप्लेस कर रहा हूं, बत्तीस सौ से। लेकिन तब भी मेरी हर एक संख्या में कितने की अधिकता आ रही है, दस की अधिकता आ रही है, मतलब मेरा average बत्तीस सौ ना हो के कितना होगा, बत्तीस सौ दस होगा, ठीक है। अभी देखो मैंने ये क्वेश्चन इसलिए डाला था इस हमारी क्लास में कि यहाँ पर जो संख्या, हम पिछला क्वेश्चन देखें तो पिछला संख्या क्या है, 212, 208, 213, ठीक है, ये 212, 208, 213, 207, 211 और 209, पिछला क्वेश्चन ये था। अब सभी संख्याओं में मैंने कितना ऐड कर दिया, तीन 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 हजार क्या है उसमें ऐड कर दिया। तो पिछला मेरा औसत कितना आया था, पिछले क्वेश्चन का औसत कितना आया था मेरा 210, तो इस क्वेश्चन का औसत कितना जाएगा 3210। तो कहने का मतलब यह है कि यदि प्रत्येक संख्या में कोई संख्या जोड़ दी जाए तो उसका औसत भी उतना बढ़ जाता है। जैसे प्रत्येक संख्या में कितना जोड़ दिया 3000। जैसे हमारा सेंट्रल टेंडेंसी का क्या था, जैसे ये 4, 5, 6, 7 और 8 है ना, इसका औसत कितना आया था 6, मतलब इस सभी संख्याओं को मैं किससे रिप्लेस कर सकता हूँ, 6 6 6 6 से रिप्लेस कर सकता हूँ। अगर इन सभी संख्याओं में मैं 10 10 जोड़ दूं, इन सभी संख्याओं में 10 10 में जोड़ दूं तो average में भी कितना, सभी में 10 10 10 जुड़ जाएगा, क्योंकि इसको रिप्लेस कर रहा हूं मैं 6 से, 4 को रिप्लेस कर रहा हूं 6 से, लेकिन 10 जोड़ दिया तो इसमें भी 10 जोड़ना पड़ेगा ताकि बैलेंस बना रहे। तो average में भी क्या करते हैं हम कि जो सब प्रत्येक संख्या में जो संख्या जोड़ी जाती है या प्रत्येक संख्या में जिस संख्या को घटाया जाता है, प्रत्येक संख्या में जिस संख्या का गुणा किया जाता है, तो average में भी उसी संख्या का गुणा हो जाएगा, उसी संख्या को जोड़ देंगे, है ना। तो जैसे यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमारे 212, 208, 213, 207, 211, 209 सभी में 3000 को ऐड किया गया, तो जो average हमारा 210 था वो average भी बढ़ के 3210 हो गया है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी कक्षा के 7 छात्रों का वजन 48, 52, 40, 60, 53, 54 तथा 49 किलोग्राम है, उन छात्रों का औसत वजन क्या है? तो यहाँ सबसे पहले मैं संख्याएं लिख लेता हूँ। संख्याएं हैं 48, 52, 40, 60, तिरपन, चौवन और कितना है उनचास, ठीक है। तो मैं मन से देखो, मेरे को सारी संख्याएं 50 के नज़दीक दिख रही थी, मैंने मन से मान लिया कि औसत कितना है 50। तो ये क्या है, 2 कम है, 52 क्या है, 2 ज़्यादा है, 40 क्या है, 10 कम है, 60 क्या है, 10 ज़्यादा है, तिरपन क्या है, 3 ज़्यादा है, चौवन क्या है, 4 ज़्यादा है और उनचास क्या है, 1 कम है। तो ये 2 की कमी 2 की अधिकता एडजस्ट हो गई, 10 की कमी 10 की अधिकता एडजस्ट हो गई, और ये 3 और 4 कितने हो गए, 7 ज़्यादा, उसमें से 1 चला गया तो बचा कितना मेरे पास, केवल प्लस का 6 बचा है, ठीक है। अब मैंने मन से average माना था 50, लेकिन उसके बाद भी मेरे पास 6 एक्स्ट्रा बच रहे हैं, तो अब ये 6 जो एक्स्ट्रा हैं वो हर एक में डिस्ट्रीब्यूट होंगे, क्योंकि average का मतलब क्या होता है, सभी संख्याओं को उसी संख्या से रिप्लेस करना। मैंने 50 से रिप्लेस किया था, लेकिन मेरे पास तब भी कितना 6 एक्स्ट्रा बच रहा है, तो ये 6 जो है वो कितनी संख्याओं में एडजस्ट हो जाएगा, सात संख्याओं में एडजस्ट हो जाएगा। तो सात से भाग दे दूंगा मैं, दशमलव सात आठ छप्पन बचेगा चार, सात पन्ना पैंतीस बचेगा पाँच, सात सतैया उनचास, और आगे भी और आता जाएगा, है ना। तो average मेरा कितना होगा, पॉइंट एट फाइव सेवन अधिक होगा। तो पचास से एट पॉइंट फाइव सेवन अधिक मतलब फिफ्टी पॉइंट एट फाइव सेवन। तो करेक्ट आंसर मेरा कितना हो जाएगा, फिफ्टी पॉइंट एट फाइव सेवन। हमें मन से average मानना है, रिप्लेस करना है, कमी अधिकता देखते जाना है, जितने की अधिकता आई या कमी आई उनको सभी में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देना, क्योंकि average क्या है, वो सेंट्रल पॉइंट है, वो सबको बैलेंस बना, सभी से बैलेंस बना बना के रखता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। जैसे ये हमारा क्वेश्चन है, SSC MTS में आया हुआ क्वेश्चन है ये, छत्तीस, अट्ठाईस, तिरतालीस, छप्पन, सत्ता, चौहत्तर, पैंसठ, बारह और x का औसत पैंतालीस है, तो x का मान क्या होगा, ठीक है। तो हमें इसका average दिया हुआ है पैंतालीस, ठीक है। तो मैं सबसे पहले संख्याएं लिख लेता हूं यहाँ पर, छत्तीस, अट्ठाईस, तिरतालीस, छप्पन, चौहत्तर, पैंसठ, बारह और एक संख्या है x। इन सभी का औसत कितना है, पैंतालीस। मेरा मेरे मतलब मैं इन सभी को पैंतालीस, पैंतालीस, पैंतालीस से रिप्लेस कर सकता हूँ, ठीक है। मैंने छत्तीस को पैंतालीस से रिप्लेस किया तो ये छत्तीस क्या हो गया मेरा, नौ कम हो गया। अब अट्ठाईस कितना कम हो गया मेरा, सत्रह कम हो गया। तिरतालीस कितना हो गया, तिरतालीस दो कम हो गया। छप्पन जो है वो मेरा कितना हो गया, पैंतालीस, छः पाँच ग्यारह ज़्यादा हो गया। चौहत्तर कितना ज़्यादा हो गया मेरा, चौहत्तर हो गया पैंतालीस और पाँच पचास, चौबीस और पाँच उनतीस ज़्यादा हो गया। ये हो गया पैंसठ मेरा बीस ज़्यादा हो गया, ठीक है। और बारह जो है, बारह मेरा तैंतीस कम हो गया, ठीक है। तो अगर हम कमी अधिकता को देखें तो कमी अधिकता देखो ग्यारह, नौ और दो ग्यारह मिलके ग्यारह की अधिकता से एडजस्ट हो गए, और सत्रह और तैंतीस पचास और पचास उनचास, है ना, मतलब मेरे पास एक की कमी आ रही है, ठीक है। तो ये जो एक की कमी है, एक की कमी आ रही है मेरा average पैंतालीस बनाने के लिए सभी संख्याओं से, ठीक है। तो ये जो संख्या है ये पैंतालीस तो होगी होगी, प्लस इन सभी संख्याओं से जो एक की कमी आई है उस कमी को भी पूरा करेगी, तब तो average सब पैंतालीस बन बन पाएगा। देखो भाई, इन सभी से जो हमने देखा उसकी कमी अधिकता कितनी आ रही है, एक की कमी आ रही है average को पैंतीस मानने में, ठीक है। तो ये जो एक की कमी आई है ये कौन एडजस्ट करेगा, ये बाकी एक्स ही एडजस्ट कर रहा होगा। तो इस एक्स का मान कितना होगा, पैंतालीस तो होगा ही होगा, प्लस वो एक की कमी को और पूरा करेगा, मतलब कितना होगा average, छियालीस होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 46। तो ये हमें अभी हमको थोड़ा सा ये हौच पौच सा लग रहा है, मतलब थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, या हो सकता है आपने कभी पहले ना पढ़ा हो इसलिए अजीब सा लग रहा है, लेकिन आप इसको प्रैक्टिस कर लेंगे तो मैं श्योरिटी देता हूं कि ये सबसे बेस्ट तरीका है average को सॉल्व करने का, जो अभी हम अभी आगे देखते जाएंगे तो बने बनेगा तो आपको ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, समूह ए में सात संख्याएं हैं तथा इन संख्याओं का औसत इकतालीस है। समूह बी में पांच संख्याएं हैं तथा इन संख्याओं का औसत चवालीस है। इन दोनों समूहों का औसत क्या है? ठीक है, तो एक समूह है, इस समूह के ए समूह जो है उसमें कितनी संख्याएं हैं? सात संख्याएं, और इन सभी संख्याओं का औसत कितना है? इकतालीस है। एक समूह बी है जिसमें कितनी संख्याएं हैं? पांच संख्याएं हैं, और इन पांच संख्याओं का औसत कितना है? चवालीस है, है ना। तो औसत चवालीस है, तो ये सारी संख्याओं को, इन पांचों संख्याओं को मैं चवालीस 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 से रिप्लेस कर सकता हूं, है ना, क्योंकि औसत को हम सभी संख्याओं से रिप्लेस कर सकते हैं। और ये जो सात संख्या है, इन सातों संख्याओं का औसत कितना है? इकतालीस है, मतलब इन सातों संख्याओं को मैं इकतालीस से रिप्लेस कर सकता हूं, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूं, इन दोनों ग्रुप का average मन मन से मान लेता हूं कि मन से दोनों ग्रुप का average कितना है? इकतालीस है। तो ये तो सातों संख्याएं इकतालीस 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 हैं ही है, तो कमी अधिकता की कोई बात नहीं है। लेकिन ये जो पांच संख्याएं हैं ये कितनी है? चवालीस हैं। तो ये पांच संख्याएं, हर संख्या को मैं चवालीस से रिप्लेस कर सकता हूं, मतलब हर एक संख्या मेरे माने गए average से कितना है? तीन ज़्यादा है। और ऐसी संख्याएं हैं कितनी? पांच हैं। तो टोटल कितनी ज़्यादा हो गई मेरे पास, अधिकता कितनी आ गई? पंद्रह की। क्यों? पांच संख्याएं, तीन तीन अधिक, तो पंद्रह की अधिकता आ गई। अब मैं क्या करूंगा कि ये पंद्रह की अधिकता, मेरे से बोला है कि दोनों समूह का कुल औसत कितना, तो दोनों समूह में कितनी संख्याएं हो जाएंगी? बारह। तो ये जो पंद्रह की अधिकता आई है ये मेरे को सभी बारह संख्याओं में क्या करना पड़ेगा? डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। तो मैं बारह को पंद्रह से भाग दे दूंगा, बारह एकम बारह, बचेगा तीन, बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ, है ना। तो कितना हो जाएगा ये वन पॉइंट टू फाइव की क्या आ जाएगी? अधिकता आ जाएगी। तो मैंने मन से average कितना माना था? इकतालीस, तो नया average मेरा कितना हो जाएगा? एक एक दशमलव दो पाँच ज़्यादा, मतलब बयालीस दशमलव दो पाँच। तो मेरा नया average जो है, मेरा नया average कितना हो जाएगा? फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव, है ना। तो देखिए ये सेंट्रल टेंडेंसी वाला लॉजिक जो है वो कैसे हम हमें ईजिली आंसर लाने में हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो अभी हम आगे जब और टफ टफ क्वेश्चंस में बढ़ते जाएंगे तो वहाँ हमें पता चलेगा कि इस मेथड के क्या बेनिफिट हैं। तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखते रहिए, पूरी क्लास देखिए। मैं आपको श्योरिटी दे रहा हूँ कि आपका ये पूरा जो average का जो टॉपिक है वो अच्छे से कवर हो जाएगा। आप एसएससी के, रेलवे के, बैंक के सभी एग्जामों में आने वाले average के क्वेश्चंस को कवर कर पाएंगे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मधु द्वारा चार विषयों में, मधु द्वारा चार विषयों में प्राप्त औसत अंक चौंसठ है और पांचवें विषय में उसने उनहत्तर अंक हासिल किए। मधु द्वारा पांच विषयों में प्राप्त अंकों का नया औसत क्या है? ठीक है, तो देखो चार संख चार, जैसे मान लो मैं चार विषय हैं तो चारों विषयों में अगर मैं मान लूँ कि औसत उसका चौंसठ था, मतलब चारों विषयों में उसने चौंसठ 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 स्क्वायर किया होगा, क्योंकि मैंने अभी जस्ट हमने डिस्कस किया कि जो औसत है वो सभी संख्याओं से प्रतिस्थापित किया जा सकता है, रिप्लेस किया जा सकता है। तो मैंने चारों विषयों को चौंसठ से रिप्लेस कर दिया। अब अगले उसमें अगर उसने, थोड़ा सा मैं एक नया लॉजिक यहाँ पर ला रहा हूँ कि अगले पेपर में अगर उसने चौंसठ नंबर ही स्कोर किए होते तो क्या उसके average में कोई फ़र्क पड़ता? नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि सभी संख्याएं अब चौंसठ चौंसठ हो गई हैं, तो उसमें क्या होगा कि average जो है मेरा चौंसठ ही का चौंसठ ही बना रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, पांचवें विषय में उसने 69 नंबर स्कोर किए, चौंसठ नहीं स्कोर किए, कितने किए? 69। मतलब उसने कितने ज़्यादा स्कोर कर लिए? 5 नंबर्स जो है वो ज़्यादा स्कोर कर लिए हैं। तो अभी पेपर कितने हो गए मेरे? पाँच, और मेरे पास एक्स्ट्रा भी अंक, अंक कितने आ गए हैं? पाँच। मतलब हर एक में कितना हो गया मेरा? एक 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 क्या हो गया? बट गया। पांच पेपरों में पांच नंबर को जब मैं बांटूंगा तो सबके हिस्से में कितना आएगा? एक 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 ही आएगा। तो मेरा नया औसत कितना होगा? चौंसठ की जगह पर कितना हो जाएगा? पैंसठ, क्योंकि सभी को कितना मिल गया है? एक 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 अंक एक्स्ट्रा मिल गया। तो मेरा नया औसत कितना हो जाएगा? पैंसठ। ठीक है, चलिए अगला करते हैं। <clears throat> अब हम आ जाते हैं यहाँ पर अपने टाइप टू में। जो टाइप टू के क्वेश्चन है वो देखते हैं कैसे हैं क्या है। ठीक है, तो टाइप टू का मेरा जो क्वेश्चन है पहला वो ये है। टाइप टू का हमारा पहला क्वेश्चन है, छह संख्याओं का औसत आठ है, सातवीं संख्या क्या हो जिससे औसत दस हो जाए, है ना। तो छह संख्याओं का मेरा औसत आठ है, सातवीं संख्या क्या हो कि जिससे मेरा औसत दस हो जाए। तो देखो सभी का औसत कितना है? आठ है। तो सभी जो छह संख्याएं हैं वो आठ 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 हैं। ठीक है, अभी हम हम कॉन्सेप्ट को समझने के लिए प्रॉपर लिख के कर रहे हैं कि सभी छह संख्याएं आठ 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 हैं। अब एक सातवीं संख्या आएगी यहाँ पर जिससे सारी संख्याएं कितनी हो जाएंगी? दस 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 हो जाएंगी। तो ये मैंने देखो दस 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 ले लिया, सारी सभी संख्याओं को यहाँ पे जो संख्या आई मैंने उसको भी दस ले लिया। ठीक है, तो देखो ये जो संख्या आई है उससे इन सभी संख्याओं में कितने की वृद्धि हो गई है? दो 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 की वृद्धि हो गई है। तो कितनी संख्याएं थी यहाँ पर मेरी? छः। तो सभी संख्याओं में दो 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 की वृद्धि, तो छः में टोटल कितनी वृद्धि हो जाएगी? बारह। तो ये जो आने वाली संख्या है ये दस तो होगी होगी, प्लस इन छह संख्याओं में जो बारह की वृद्धि की है वो बारह और एक्स्ट्रा होगी, तो वो संख्या कितनी होगी मेरी? बाईस होगी। तो करेक्ट आंसर हमारा कितना हो जाएगा?
करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा बाईस, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से हम आसानी से इसको कर सकते हैं। अभी देखिए इसको मेरे को ओरल करना हो, छह संख्याएं हैं मेरी, सभी का औसत कितना है आठ, एक सातवीं संख्या मेरे को लेना है जिससे औसत कितना हो जाए मेरा दस, तो मेरे को average कितना बढ़ाना है, दो दो बढ़ाना है, तो छः संख्याओं में मुझे average दो बढ़ाना है, मतलब मुझे टोटल कितना बढ़ाना पड़ेगा, बारह बढ़ाना पड़ेगा। और जो सातवीं संख्या होगी उसको average मेंटेन करने के लिए खुद के दस तो लाना ही लाना है, प्लस उसको पिछली छः संख्याओं के बारह अधिक और लाना है, मतलब कितने लाना, बाईस लाना है। इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि मान लो एक क्लास है, क्लास में सात बच्चे हैं, सातों बच्चों को बोला कि भाई दस दस रुपये इकट्ठे करो, लेकिन जब तक छः बच्चों ने पैसे कलेक्ट किया, किसी ने छः बच्चों से पैसे कलेक्ट कर लिया, बोला कि भाई लाओ पैसे दो पैसे दो, ने देखा कि अभी तक average के तौर पे हमारे पास आठ रुपये आए हैं, तो जो सातवां बच्चा उसको कितने देना पड़ेगा, उसको अपने हिस्से के दस तो देना ही है, क्योंकि सबको बोला कि भाई क्लास में दस दस रुपये इकट्ठा करो, तो वो अपने हिस्से के दस तो देगा ही देगा, साथ में वो बाकी के बच्चों के दो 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 रुपये भी उसको एडजस्ट करके देने पड़ेंगे, ठीक है। तो बाकी का जो छः बच्चों के दो रुपये के हिसाब से बारह रुपये, मतलब वो अपने हिस्से के दस और बाकी के बच्चों के बारह, मतलब टोटल उसको कितने रुपए देने पड़ेंगे, बारह रुपये देने पड़ेंगे। तो इसी तरीके से उसको कितना, दस और बारह, टोटल कितने, बाईस रुपये उसको देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से उसका मान कितना हो गया, बाईस हो गया। तो हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पचास संख्याओं का औसत पचहत्तर है, यदि पच्चीस संख्याओं के पहले समूह का औसत पैंसठ है तो पच्चीस संख्याओं के दूसरे समूह का औसत ज्ञात कीजिए। देखिए इसको भी हम कैसे कर सकते हैं कि ये जो हमारी एक से पचास तक की संख्याएं हैं, हमारी जो एक से पचास पच्चीस तक की संख्याएं हैं, उनका average कितना है, उनका average है हमारा पैंसठ, और बाकी की जो जो हमारी 26 टू 50 ये जो 25 संख्याएं हैं इनका औसत हमसे पूछा है और ये बोला है कि इन पूरा एक से लेके 50 तक की सभी संख्याओं का औसत कितना है, 75 है, ठीक। अब देखिए अगर मैं इसको वैसे ही करूं जैसे क्लास में बच्चों के हिसाब से करें तो इनने कितने पे, इन 25 बच्चों से कितने पैसे इकट्ठे हुए हैं average के हिसाब से पैंसठ, जबकि कितने करना था, पचहत्तर करना था। तो इन 25 बच्चों के 10 10 10 10 रुपए कम पड़ रहे हैं, है ना, तो टोटल कितने रुपए कम पड़ रहे हैं, ढाई सौ रुपये कम पड़ रहे हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनको देना था पचहत्तर रुपये, लेकिन इनने दिए कितने हैं, पैंसठ रुपये। तो यहाँ पर कितने कम पड़ रहे हैं, ढाई सौ रुपये कम पड़ रहे हैं। तो ये जो ढाई सौ रुपये कम पड़ रहे हैं वो मिलाएगा कौन, ये वाले बच्चे मिलाएंगे। तो ये वाले बच्चों को अपने हिस्से के पचहत्तर पचहत्तर रुपये तो देना ही देना है, प्लस ढाई सौ रुपये और देना है। तो देखो बाकी के बचे बच्चे कितने हैं, पच्चीस, ये पच्चीस बच्चे बचे हैं और अभी इनको एक्स्ट्रा कितने देने हैं, ढाई सौ रुपये एक्स्ट्रा देने हैं पिछले पच्चीस बच्चों के। तो एक बच्चे पे कितना आ रहा है, दस रुपये दस रुपये अधिक देना पड़ेगा उसको। तो हर एक बच्चे को पचहत्तर रुपये अपने हिस्से के तो देना ही देना है, प्लस दस रुपये पुराने बच्चों के देना है, मतलब टोटल हर एक बच्चे को कितने देना है, पचासी रुपये देना है। ठीक है, तो हमारा average जो है वो कितना आ गया हमारा यहाँ पर पचासी आ गया। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, इक्कीस आंकड़ों का औसत छत्तीस है, जिनमें से पहले बारह आंकड़ों का औसत पंद्रह है, शेष नौ आंकड़ों का औसत क्या होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर फिर वही हम कमी अधिकता देख लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कि सभी का average कितना बना के चलना है, मुझे छत्तीस बना के चलना है, लेकिन पहले बारह मतलब एक से लेके बारह तक इनका औसत कितना है, पंद्रह है। average कितना बनाना था मुझे, छत्तीस, लेकिन इनने दिया कितना, पंद्रह, है ना, मतलब कितना कम आ रहा है ये, इक्कीस कम आ रहा है, इक्कीस कम आ रहा है हर एक पे, तो बारह संख्याओं में टोटल इतने की कमी हो गई। तो इक्कीस में बारह का गुणा कर लो, कितना हो जाएगा ये, इक्कीस में दस का गुणा दो सौ दस, दो का गुणा बयालीस, मतलब कितना दो सौ बावन की क्या आ रही है, कमी आ रही। तो इनकी वजह से दो सौ बावन की क्या हो गई, कमी हो गई। ठीक, अब ये दो सौ बावन की जो कमी है, इन कमी को कौन एडजस्ट करेगा, बाकी की बची नौ संख्याएं, है ना। तो ये जो नौ संख्याएं हैं, नौ संख्याएं हैं, इनको दो सौ बावन की कमी को एडजस्ट करना है। ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये, दूनी अठारह, बचेगा सात और नौ आठ बहत्तर, मतलब हर एक को कितने की, अट्ठाईस अट्ठाईस की कमी को एडजस्ट करना है। तो इनको अपने हिस्से के छत्तीस तो देना ही देना है, प्लस इनको अट्ठाईस जो है वो अपने पीछे एक से लेके बारह तक की संख्याओं के एडजस्ट कराने हैं। तो टोटल कितना हो जाएगा ये, तीस और बीस पचास, छः और आठ चौदह, मतलब कितना चौंसठ। तो जो बाकी की बची नौ संख्याएं उनका औसत कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, चौंसठ। ठीक है, तो इसको हमें क्या करना है, हमेशा इसको रियल लाइफ से सोच के देखना है। अगर हम यहाँ पे अपनी थॉट प्रोसेस अच्छी बना लेंगे, एक बार हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे, तो कितनी टफ से टफ क्वेश्चन आए हम उसको ईजिली सॉल्व कर लेंगे। और अगर डिजिट वगैरह सही रही, मतलब ज़्यादा कैलकुलेटिव क्वेश्चन नहीं बनाए, तो हम उसको ओरल भी कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कि जब से हमारे ऑनलाइन एग्ज़ाम शुरू हुए हैं, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम्स में क्या हो रहा है कि क्वेश्चन सिंपल रहेगा, आपको दिखेगा कि इसमें क्या करना है, कैसे करना है, आंसर आप निकाल लोगे, लेकिन वो इतना ज़्यादा कैलकुलेटिव होगा कि आप जब उसको सॉल्व करना बैठेंगे तो वो आपका जो क्वेश्चन पंद्रह से बीस सेकंड में होना था वो आपका एक से डेढ़ मिनट ले लेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा इस पर भी ध्यान देना है कि हमें अपनी कैलकुलेशन स्पीड भी थोड़ी सी इंप्रूव करनी पड़ेगी। ठीक है, क्वेश्चन दिखेगा सिंपल, लेकिन वो टाइम टेकिंग हो जाएगा काफ़ी। जब से ये ऑनलाइन एग्जाम हुए तो ये टेंडेंसी देखने को मिल रही है। आप लोग इस पर भी अपना फोकस करते रहना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कि आठ संख्याओं का औसत चौदह है, इनमें से छः संख्याओं का औसत सोलह है, तो शेष दो संख्याओं का औसत क्या होगा? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर दिया हुआ है कि आठ संख्याओं का औसत चौदह है, तो सबका औसत कितना बना के रखना है अपन को, चौदह। इसमें से जो छः संख्याएं हैं उनका औसत कितना है, सोलह है, मतलब कितना है, दो ज़्यादा है, तो छः संख्याओं में दो की अधिकता मतलब कितना हो गया टोटल मेरे पास बारह की अधिकता आ गई है। तो अब ये बारह की अधिकता कहाँ एडजस्ट हो जाएगी, बाकी की बची दो संख्याओं में, है ना, क्योंकि टोटल संख्या कितनी है, आठ है। तो ये बाकी की बची दो संख्याओं का औसत जो है, देखिए बारह की अधिकता आ रही है कितने में, बाकी की बची दो संख्याओं के लिए, तो एक संख्या पे कितना आ रहा है, छः। तो जो शेष दो संख्याओं का जो शेष बची संख्याओं का औसत क्या है, वो छः कम होगा, है ना। एक संख्या पे कितनी आ रही है, छः की कमी, दो पे बारह की कमी, तो एक पे कितने की आ रही है, छः की कमी। तो मेरा जो नया औसत होगा वो चौदह ना होके चौदह ना होके कितना, छः कम होगा। इन बाकी बची संख्याओं का औसत कितना होगा, चौदह में से चौदह में से सॉरी छः गया, है ना, चौदह में से छः गया तो कितना हो जाएगा, आठ। तो बाकी बची संख्याओं का औसत कितना होगा मेरा, आठ होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको देख सकते हैं कि छः संख्याओं का औसत सोलह था, मतलब हर एक का औसत दो दो ज़्यादा था, तो छः संख्याओं में कितने की होगी, बारह की अधिकता होगी। मतलब इन छः संख्याओं का कंट्रीब्यूशन बारह ज़्यादा है, तो ये जो बारह ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है ये कहाँ एडजस्ट हुआ होगा, बाकी बा, बाकी की बची दो संख्याओं में, है ना। तो ये जो बारह का एडजस्टमेंट हुआ है दो संख्याओं, मतलब एक में कितना का एडजस्टमेंट हुआ है, छः का। तो हर जो बा जो बाकी की बची दो संख्याएं हैं वो प्रत्येक संख्या छः कम होगी, मतलब average कितना है चौदह, तो नया average कितना होगा, छः कम, चौदह में से छः गए आठ, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आठ जहाज कर्मी का औसत वजन एक सही एक बटा दो किलोग्राम बढ़ जाता है जब एक जहाज कर्मी जिसका वजन साठ किलोग्राम को एक नए व्यक्ति द्वारा नए व्यक्ति द्वारा प्रतिस्थापित करता है, तो नए व्यक्ति का वजन ज्ञात करें। एक जहाज है, जहाज में आठ कर्मचारी हैं, आठ कर्मचारी में से हमने एक को एक किसी को हटा के और दूसरे को हमने ले लिया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि हमारा औसत वजन कितना है, डेढ़ के जी बढ़ गया है, एक सही एक बटा दो किलोग्राम बढ़ गया है। तो ऐसा क्यों हुआ होगा, ठीक है। देखिए ऐसा ऐसे इसलिए हुआ होगा क्योंकि जो गया होगा उसका वजन कम रहा होगा और जो आया है उसका वजन ज़्यादा रहा होगा, ठीक है। तो क्यों ऐसे, क्योंकि average बढ़ा है, तो जब कम वाला जाएगा और ज़्यादा वाला आएगा तभी average बढ़ेगा मेरा, और average बढ़ा कितना है, डेढ़ के जी। नया वाला कर्मचारी है, जो नया कर्मचारी हमारा आया है उसने साठ के जी तो लाया ही लाया होगा, ठीक है, प्लस बाकी के बचे जो औसत में कितने की वृद्धि हुई है, डेढ़ की वृद्धि हुई है, ठीक है। तो उसने क्या किया होगा कि जो सभी कर्मचारियों के लिए 1.5 केजी और लेकर आया होगा। क्यों? क्योंकि average में 1.5 की वृद्धि हुई है ना, 1.5 की वृद्धि होने का मतलब कि सब में डेढ़ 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 किलो बढ़ गया है। तो आठ कर्मचारियों में सब में डेढ़ किलो के हिसाब से कितना बढ़ा होगा, टोटल 12 केजी वजन बढ़ा होगा। तो इसने इस जो गए कर्मचारी के 60 केजी तो लाया ही लाया है, प्लस 12 केजी और लेकर आया है, मतलब ये कुल कितना वजन लेकर आया है, बहत्तर केजी वजन लेकर आया। तो हमारा करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, 72 केजी। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 72 केजी। देखिए डेढ़ केजी उसको उसने ले, डेढ़ केजी उसके आने से सभी में डेढ़ केजी बढ़ गए, है ना। तो जो गया उसने साठ साठ रुपये, जैसे मान लो कि साठ रुपये लेकर चला गया, और जो आया तो उसने उसके हिस्से के साठ तो लाया ही लाया, प्लस बाकी सबके डेढ़ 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 रुपये और ले आया। तो आठ कर्मचारियों के डेढ़ रुपये मतलब डेढ़ डेढ़ के जी वजन मतलब कितना, बारह, और साठ उसके जो चला गया उसके भी लेकर आया, तो टोटल कितने लेके आया वो, बहत्तर के जी लेकर आया है, ठीक है। चलिए अगला करते हैं। एक कक्षा में पचास विद्यार्थी हैं, एक विद्यार्थी जिसका पचास किलोग्राम, जिसका वजन पचास किलोग्राम है चला जाता है। एक नया विद्यार्थी आता है जिसका वजन, जिससे कक्षा का औसत वजन डेढ़ आधा केजी बढ़ जाता है। नए विद्यार्थी का वजन ज्ञात कीजिए। देखिए पचास विद्यार्थी हैं और एक विद्यार्थी चला गया जिसका जिसका वजन कितना था, पचास किलोग्राम था, और जो नया नया जो विद्यार्थी आया है उसके आने से औसत में आधे केजी की वृद्धि हुई है। तो जो जो आने वाला जो आया है विद्यार्थी हमारा, उसने जो जो गया है उसके बराबर वजन तो लाया ही होगा, ठीक है, प्लस सभी के लिए आधा आधा केजी और लेकर आया होगा। तो टोटल हमारे पास कितने हैं, टोटल है हमारे पास पचास विद्यार्थी और सभी के लिए आधा आधा केजी वो और लेकर आया, मतलब टोटल कितना, पच्चीस केजी एक्स्ट्रा लेकर आया है। तो जो जाने वाले की पचास की कमी की पूर्ति तो करेगा ही करेगा, प्लस पच्चीस एक्स्ट्रा लेकर आएगा। पच्चीस एक्स्ट्रा क्यों लेकर आया, क्योंकि पचास विद्यार्थी में आधा आधा किलो बढ़ाने का मतलब है कि मुझे टोटल पच्चीस केजी बढ़ाना पड़ेगा। तो पचास केजी जो गया उसका प्लस पच्चीस केजी average की वृद्धि करने के लिए, मतलब उसने टोटल कितना वजन लेकर आया है, पचहत्तर केजी वजन लेकर आया है। तो नए विद्यार्थी का वजन हमारा कितना हो जाएगा, नए विद्यार्थी का वजन हो जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव के जी, ठीक है। तो इस तरीके से हम उसको ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। बस एक बार आप उसके जो केंद्रीय प्रवृत्ति वाली जो हम प्रॉपर्टी है average की वो समझ लें कि average जो है वो सभी का एक सेंटर पॉइंट होता है, सेंटर पॉइंट होता है उससे सभी की कमी अधिकता क्या होती है, बैलेंस रहती है। अगर किसी की अधिकता हो रही है, कमी हो रही है, तो बाकी सभी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। ये टेंडेंसी, ये कॉन्सेप्ट हम समझ लें तो इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक स्कूल में 10 शिक्षकों में से एक शिक्षक सेवानिवृत्त हो जाता है, उसके स्थान पर एक नया 25 वर्षीय शिक्षक सेवा ग्रहण कर लेता है। परिणाम स्वरूप शिक्षकों का औसत 3 वर्ष कम हो जाता है। सेवानिवृत्त शिक्षक की आयु कितने वर्ष है? देखिए जाने वाला जो शिक्षक है उसके जाने से average में कितने की कमी आई है, 3 वर्ष की, ठीक है। तो टोटल कितने शिक्षक हैं, 10, और औसत में 3 की कमी आई है, मतलब टोटल की, टोटल में कितने की कमी आई होगी, 30 की कमी आई होगी। और आने वाला जो शिक्षक है हमारा कितने का है, 25 साल का, लेकिन इसके आने के बाद भी 30 वर्ष की क्या है, कमी आई है। मतलब जो जाने वाला विद्यार्थी, जाने वाला शिक्षक है वो इससे 30 साल बड़ा रहा होगा, तो जाने वाले शिक्षक की आयु कितनी होगी, 55 वर्ष रही होगी, है ना। इसको ऐसे ऐसे भी समझ सकते हैं हम कि जैसे मान लो कि एक व्यक्ति है, हमने मान लो कि सभी 10 शिक्षक थे एक स्कूल में, सभी को बोला कि भाई पैसे के पैसे को कंट्रीब्यूट करो। एक व्यक्ति क्या किया, उठ के चला गया और अगला व्यक्ति आया और उसने केवल 25 रुपये हमें दिए, और उससे क्या हुआ कि बाकी के बचे सभी शिक्षकों को तीन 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 रुपये और मिलाने पड़े average को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। तो क्या होगा कि सारे 10 शिक्षकों को कितने तीन तीन रुपये एक्स्ट्रा दे, ठीक है, मतलब कितने 10 शिक्षकों को कितने देने पड़े, 30 रुपये देने पड़े। तो और ये 25 ही रुपये लेके आया था, तो मतलब जो जाने वाला शिक्षक था तब वो कितने इस उसके कमी को दूर करने के लिए, है ना, उसकी कमी को दूर करने के लिए इसको 25 रुपये और बाकी सबके तीन तीन रुपये, मतलब टोटल कितने 55 रुपये कंट्रीब्यूट करने पड़े, है ना। हमारा जाने वाला शिक्षक है वो 55 रुपये दे रहा होगा, है ना। इस तरीके से भी हम इसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 8 व्यक्तियों की औसत आयु 3 वर्ष बढ़ जाती है जब 2 व्यक्ति जिनकी आयु 30 वर्ष तथा 34 वर्ष है को अन्य 2 व्यक्तियों द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है। 2 नए व्यक्तियों की औसत आयु ज्ञात करें, ठीक है। तो हमारा औसत जो है वो 3 वर्ष बढ़ जाता है। तो ये जो नए व्यक्ति आए हैं, जाहिर सी बात है कि इन दोनों की आयु से ज़्यादा आयु के होंगे वो, तो दोनों की टोटल आयु कितनी है, 30 और 34, मतलब दोनों की टोटल आयु थी 64। अब ये जो जाने आने वाले जो दो व्यक्ति हैं, इन दो व्यक्तियों के आने से औसत में कितने की वृद्धि हुई है, 3 वर्ष की। औसत में कितने की वृद्धि हुई है, 3 वर्ष की। और व्यक्ति कितने हैं टोटल, 8। तो टोटल कितने की वृद्धि होगी, हर एक में तीन तीन की वृद्धि, मतलब टोटल में कितने की वृद्धि हुई होगी, 24 की वृद्धि हुई होगी। तो ये जो आने वाले दो व्यक्ति हैं, इनने इन दो व्यक्तियों की कमी को पूरा करे, 64 लेकर आए, प्लस सभी 8 व्यक्तियों की औसत को तीन तीन और बढ़ा दिए, मतलब और कितना लेकर आए हैं, ये 24 और लेकर आए हैं, मतलब इनकी आयु का योग कितना है, इनकी आयु का योग है अट्ठासी। जब इनकी आयु का योग अट्ठासी है तो इन दोनों व्यक्तियों, दो, इन दो नए व्यक्तियों की औसत आयु कितनी होगी? चवालीस, क्योंकि योग कितना है अट्ठासी, तो औसत कितना होगा? चवालीस। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, आठ व्यक्तियों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है यदि उनमें से दो व्यक्तियों जिनकी आयु 21 तथा 34 वर्ष है को दो नए व्यक्तियों से प्रतिस्थापित किया जाता है। दो नए व्यक्तियों की औसत आयु ज्ञात करें। ठीक है, तो आठ व्यक्ति हैं, आप लोग इस, एक बार इसको अपने अपने आप से ट्राई करके देख लीजिएगा, वीडियो को रोक के फिर आगे आप सॉल्यूशन देखिएगा। ठीक है, आठ व्यक्तियों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है, है ना, तो आठ व्यक्तियों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है, मतलब टोटल कितने की वृद्धि होती है? सोलह की वृद्धि हो जाती है। कब? जब दो व्यक्ति इक्कीस और चौंतीस, इक्कीस और तेईस, सॉरी इक्कीस और तेईस को रिप्लेस करके दो नए व्यक्ति आते हैं, तो उनको इन इक्कीस और तेईस की कमी को तो पूरा करना ही करना है। तो इक्कीस और कितना हो गया, ये चवालीस की कमी को पूरा करना ही है, प्लस average को दो बढ़ाने के लिए सोलह और एक्स्ट्रा लेकर आना है, मतलब टोटल इनको कितना लाना है, पचास साठ, है ना। तो साठ लेकर आना है दो व्यक्तियों को, तो दोनों की योग योग कितना हो जाएगा साठ, तो दोनों का average कितना हो जाएगा तीस। तो करेक्ट आंसर हमारा कितना हो जाएगा तीस। किसी क्रिकेट टीम में किसी क्रिकेट टीम के ग्यारह खिलाड़ियों की औसत आयु दो माह बढ़ जाती है जब टीम के दो खिलाड़ियों जिनकी आयु अठारह वर्ष तथा बीस वर्ष है को दो अन्य खिलाड़ी खिलाड़ियों द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है। नए खिलाड़ियों की औसत आयु क्या है? ठीक है, तो देखो दो माह बढ़ जाती है, मतलब हर हर खिलाड़ी की दो माह बढ़ जाती है, तो ग्यारह खिलाड़ी में दो माह बढ़ाना है, मतलब टोटल आयु कितनी बढ़ जाती है, बाईस माह बढ़ जाती है। टोटल आयु कितनी बढ़ जाती है, बाईस माह बढ़ जाती है। ठीक है, और इनने किसको रिप्लेस किया है, इनने रिप्लेस किया अठारह और बीस वर्ष, मतलब टोटल अड़तीस वर्ष तो रिप्लेस लाए लाए हैं ये, प्लस बाईस माह और लाए, मतलब कितना, बाईस माह का मतलब कितना है, एक साल और कितना, दस महीने, है ना, एक साल और दस माह। तो कितना हो जाएगा हमारा, एक साल मतलब उनचालीस और दस माह मतलब कितना, तो उनचालीस हो गया, उनचालीस साल, उनचालीस साल दस माह, है ना। तो उनचालीस साल दस माह का मतलब क्या है, ये दोनों का योग है उनचालीस साल दस माह। तो एक के हिस्से में कितना आएगा, यहाँ पे उनचालीस साल को मैं बांटूंगा तो साढ़े उन्नीस, तो साढ़े उन्नीस मतलब कितना, उन्नीस साल छः माह। और यहाँ पे जब दस माह को दो भागों में बांटूंगा तो कितना आएगा, पाँच माह। तो उनचालीस, उनचालीस, उन्नीस साल पाँच माह और छः माह ये वाले, है ना, तो कितना हो जाएगा, उन्नीस साल ग्यारह माह, है ना। तो एक का average कितना आ जाएगा, उन्नीस साल ग्यारह माह, उन्नीस साल ग्यारह माह। ठीक है, नेक्स्ट है, एक समूह एक समूह के 20 पुरुषों की औसत आयु 30 वर्ष है। 50 वर्ष का एक व्यक्ति समूह छोड़कर चला जाता है, जबकि समूह में एक महिला शामिल हो जाती है और औसत आयु में एक वर्ष की कमी हो जाती है, तो महिला की उम्र कितनी है? ठीक है, average में कितने की कमी आई है? देखो 20 पुरुष थे और average में हो गई है एक की कमी, तो टोटल कितने की कमी हो गई? 20 की कमी हो गई। कब? जब एक 50 साल का व्यक्ति जो है समूह छोड़कर चला गया, 50 साल का व्यक्ति समूह छोड़कर चला गया तो और उसके जाने से कमी कितने की रह गई? केवल 20 की। इसका मतलब यह है कि देखो अगर 50 साल का व्यक्ति गया है तो कमी टोटल कितने की रहना था? 50 की रहना था, लेकिन इस कमी कितने की रह गई है? केवल 20 की। क्यों 20 की रह गई? क्योंकि एक महिला आई है, तो महिला कितने साल की रही होगी? 30 साल की रही होगी ना, क्योंकि देखो जान पचास पचास साल के व्यक्ति के जाने से टोटल में कितने की कमी होनी थी? 50 की कमी होनी थी, लेकिन कमी कितने की हो पाई? केवल 20 की। और ये केवल 20 की कमी हमें कैसे पता चला? क्योंकि औसत में एक वर्ष की कमी हुई और लोग थे केवल लोग थे 20, तो टोटल कितने की कमी हुई है? 20 की। लेकिन 50 का गया और कमी कितने की रह गई है? केवल 20 की। मतलब एक जो महिला आई है वो कितने साल की है? 30 साल की है। तो महिला की उम्र कितनी है? 30 साल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम अपना। एक कक्षा में 40 लड़के हैं और उनकी औसत आयु 16 वर्ष है। तभी 17 वर्ष का एक लड़का चला जाता है और उसकी जगह पर दूसरा लड़का आता है, तो औसत आयु 15.875 वर्ष हो जाती है। नए लड़के नए लड़के की आयु ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखो <clears throat> 40 लड़के थे और औसत कितना था? औसत आयु थी 16 वर्ष, औसत आयु थी औसत आयु थी हमारी 16 वर्ष, और एक 17 साल का लड़का चला गया, उसकी जगह पे एक नया लड़का आया और औसत कितना रह गया है मेरा? 15.875। तो इस प्रक्रिया में मेरा भाई जो औसत है वो one two five point one two five क्या हुआ है? कम हो गया है। क्यों? क्योंकि 17 साल का एक लड़का गया है और एक नया लड़का आया है और उसमें क्या हुआ है? 0.125 की क्या आ गई है? कमी आ गई है। कितने में? 40 लड़कों में। तो टोटल कितने की कमी आ गई होगी यहाँ पर मेरी? 1.125 में 40 का मल्टीप्लाई कर लो, 4 का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये हो जाएगा 500 और एक का और मल्टीप्लाई कर लेंगे तो मतलब टोटल कितने की कमी आई है? 5 की कमी आ गई है। टोटल कितने की कमी आ गई है? 5 की कमी आ गई है, है ना। तो 17 साल का लड़का गया है और 5 की कमी आई है, मतलब आया कितने साल का होगा? 12 साल का लड़का एक आया होगा। तो करेक्ट आंसर मेरा कितना हो जाएगा? 12 साल। <clears throat> मुझे उम्मीद है कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे, समझ में आ रहे होंगे। अभी हम इस क्लास को यहीं रोकते हैं और आगे जब हम आगे अभी मैं इसकी क्लास टू लेकर आऊँगा तो हम इसमें आगे के और टाइप और कठिन क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी और अगर आप थोड़ा सा शुरू के पाँच दस मिनट को एक बार दोबारा देख लेते हैं तो ये आपको जो है क्लास अच्छे से समझ में आ जाएगी। और आगे जब हम टफ क्वेश्चंस को करेंगे तो ये जो कॉन्सेप्ट हमने बिल्ड किए हैं ये आगे हमारे बहुत काम आने वाले हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.